तो चलिए आज की इस क्लास में सीएचएसएल प्री का 10 मार्च 2023 का शिफ्ट वन नंबर को देखने वाले हैं। शिफ्ट नंबर फ़र्स्ट को देखेंगे। इससे पहले 9 मार्च के सभी शिफ्टों को अपलोड कर दिए हैं। आप अगर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। और आज की इस क्लास में हम लोग काफी सारे नई चीजों के बारे में डिस्कशन करेंगे जो बहुत मतलब बेहतरीन होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। देखिए इस टाइप के सवाल जो आप देख पा रहे हैं ना, ये वृत्त वाले सवाल, इस कंसेप्ट पर कई सारे सवाल किए हैं, लेकिन आज इस कंसेप्ट का डिटेल में आपको अभी हम बताएँगे। चाहे आप कभी पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं, आप कर पाइएगा। और आप आज के बाद इस टाइप पर कभी सवाल नहीं पूछे, मतलब आपका गलती नहीं होगा, ये डायरेक्ट कंसेप्ट पर ही पूछा जाता है, ठीक है। तो देखते रहिए चीजें कैसे होगा। देखिए सवाल आपसे इस प्रकार से ये कंसेप्ट होता है कि दो कोई वृत्त है जो एक दूसरे के केंद्र से होकर गुजरता है, ठीक है। मान लेते हैं कि दूसरा दो कोई वृत्त है, इस प्रकार से एक वृत्त ये हो गया और दूसरा वृत्त ये हो गया, जो एक दूसरे के केंद्र से होकर गुजर रहा है, यानी कि इस वृत्त का केंद्र यहाँ पर है और ये वाले वृत्त का केंद्र यहाँ पर है, इस वृत्त का केंद्र यहाँ पर ये गुजर रहा है, तो इसको यहाँ से हम मिला देते हैं, ठीक है। अब ये जो एक उभयनिष्ठ भुजा होता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा चीजों को, यहाँ से यहाँ एक उभयनिष्ठ भुजा दिया जाता है इस प्रकार से, इसी का होता है मेन खेल, इसी को मान लेते हैं कि ए बी, ठीक है। इस प्रकार से आपको कह देगा कि दो कोई वृत्त है जो एक दूसरे के केंद्र होकर गुजरता है, तो ये जो ए बी उभयनिष्ठ भुजा है ना, उभयनिष्ठ जीवा है, माफ कीजिएगा भुजा नहीं, ये उभयनिष्ठ जीवा है, इसका लंबाई आपसे पूछा जाता है। तो ए बी यानी कि उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला होता है रूट थ्री और बाहर में आर, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखिए, बाकी अभी डिटेल में हम चीजें बता रहे हैं आपको। देखिए इतना होने के बाद अब क्या होता है कि सवाल इस प्रकार से है, तो यहाँ पर इस वृत्त का त्रिज्या कुछ दे देगा कि इस वृत्त का है ना, तो यहाँ पर ये त्रिज्या मिलेगा यहाँ पर, और इसका त्रिज्या यहाँ पर, ठीक है। तो इस वृत्त का त्रिज्या कुछ दे देगा, मान लेते हैं कि इसका त्रिज्या छह दे दिया, ठीक है, इसका त्रिज्या छह दे, दे दिया। तो देखिए अगर इस वाले वृत्त का त्रिज्या ये वाला है, मान लेते हैं कि ये वाला इस वृत्त का यहाँ से त्रिज्या है, यहाँ से ये वाला, तो यहाँ से यहाँ तक की भी लंबाई क्या होगा, ये ये आपस में बराबर होगा, अर्थात ये अगर छह है तो यहाँ से यहाँ तक क्या होगा, ये भी छह होगा, यानी कि ये तीनों आपस में बराबर हो जाएगा, ये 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 छह छह बराबर हो गया। आपको दो कंडीशन बता रहे हैं अभी, हाँ अगर आपको ये चीजें छह छह पता है, ठीक है, अगर आपको यहाँ पर ये छह छह पता है, छह पता है, और आपको जीवा की ए बी की लंबाई पूछा जाएगा तो ए बी बराबर आप डायरेक्ट फॉर्मूला अगर लगाएँगे रूट थ्री are, यहाँ पर root three R, root three का मतलब रूट थ्री आर, आर का वैल्यू कितना है छह, तो छह, अर्थात सिक्स रूट थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये तो एक फॉर्मूला है जिसको एक सेकंड में आप निकाल पाएँगे, लेकिन इसका और एक तरीका है जिसको थोड़ा सा लंबा बनता है, किस प्रकार से देखिए। अब ये तो आपका क्या बन गया, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका क्या बन रहा है, ये वाला, ये वाला एक समबाहु त्रिभुज बन रहा है। अगर इस भुजा की लंबाई छह है, ये लंबा छह है, तो ये भी छह होगा। समबाहु त्रिभुज का हर एक भुजा बराबर होता है, सभी चीजें बराबर होगा।
तो हमको तो इस पूरे जीवा की लंबाई चाहिए, यहाँ से यहाँ तक की जीवा की लंबाई चाहिए। अब बोलेंगे सही बात है। तो अगर यहाँ से यहाँ तक की लंबाई निकाल लेते हैं और उसको यहाँ तक जोड़ देंगे तो बराबर हो जाएगा दो वाले का, यहाँ का लंबाई और यहाँ का लंबाई दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो पूरा निकल जाएगा। आप बोलेंगे सही है। तो ये क्या है, यहाँ से यहाँ तक की क्या है, ये ये समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई है कि नहीं? तो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई का फॉर्मूला क्या होता है, root three by two into A. A का मतलब होता है भुजा यहाँ पर। तो ये मेरा आएगा यहाँ से यहाँ तक की लंबाई, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक तो पूरा चाहिए तो आगे टू लगा देंगे, तो two into root three by two into भुजा ए का मतलब ए की लंबाई कितना, छह, तो छह, दो से दो कट जाएगा, अब अर्थात क्या आ जाएगा, सिक्स रूट थ्री आएगा, ठीक है। तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला काम होता है कि जब भी आपको ए बी की जीवा की लंबाई पूछा जाएगा तो ए बी बराबर रूट थ्री are होता है, ठीक है। दूसरा कंडीशन को आप जान लीजिए, अगर मान लेते हैं कभी कभार सवाल में ये आपको दे देगा, ए और बी का दे देगा, ए बी की लंबाई जीवा की लंबाई दे देगा और आपको आर पूछ लेगा कि ये जो आर है ना इसका वैल्यू कितना होगा वो बताइए, आर कितना होगा आपका। तो इस आर को आप दो कंडीशन से निकाल सकते हैं। जैसे आपको ये पता है कि ए बी बराबर क्या होता है, ए बी बराबर रूट थ्री are होता है। तो ए बी अगर आपको पता होगा, तो ए बी अगर पता है, मान लेते हैं कि ए बी का वैल्यू एक्स है, मान लेते हैं अभी, ठीक है, और आपको आर की वैल्यू पता करना हो तो यहाँ से आर को रखेंगे, ये रूट थ्री मेरा क्या होगा, नीचे आ जाएगा, तो ये रूट थ्री आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आर, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बाई रूट थ्री। ये आपको हमने बता दिया चीजें, ठीक है। ये काम आएँगे, बड़े बड़े सवाल को चुटकियों में ऐसे करके ले जाएगा, लेके चल जाएँगे, जिसको समझ में आपको नहीं आएगा। मैं आपको गारंटी बताता हूँ, इस कंसेप्ट को अगर समझ गए ना तो आपको चुटकियों में सवाल बन जाएँगे, ठीक है। अब देखिए मैं इस सवाल को आपको करा देता हूं। जैसे मान लेते हैं कि पहला बार तो मैंने आपको कराया ये कि अगर इसकी त्रिज्या छह दे दिया जाए, आपको कहा जाएगा कि वृत्त की त्रिज्या छह है, तो डायरेक्ट आपको ए बी जीवा की लंबाई अगर पूछा जाएगा ना, तो त्रिज्या ध्यान रखना कि त्रिज्या अगर छह दिया है और ए बी अगर आपको पूछा जा रहा है तो इसका direct root three R formula होता है, आर यानी कि छह, सिक्स रूट थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये डायरेक्ट करना, ना कि इतना कुछ करना ही है, ठीक है। अब इस सवाल पर आपको बताते हैं कि चीजें कैसे होगा, उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाए होंगे, ठीक है। इस फॉर्मूला को आपको याद रखना है कि डायरेक्ट ये फॉर्मूला होता है ए बी बराबर रूट थ्री are, ठीक है। इसी के मदद से सभी चीजें बन जाएगा, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर सवाल पूछे जाते हैं। अब आते हैं इस सवाल को देखिए, ये सवाल क्या कहता है मैं आपको पूरा बताता हूं। देखिए सवाल क्या पूछ रहा, बोल रहा है कि दो वृत्त एक दूसरे को इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि प्रत्येक प्रत्येक दूसरे के केंद्र से होकर गुजरता है, यानी कि एक इसे तो दूसरा इसे, वही कंसेप्ट है, यहाँ से यहाँ तक कि प्रत्येक एक दूसरे के केंद्र से होकर गुजर रहा है, ठीक है। यदि वृत्त की त्रिज्याएँ बराबर है, यानी कि वृत्त की त्रिज्या जो है वो सभी चीजें बराबर है, तो ये भी यहाँ से ये है, ये है और ये सभी आपस में बराबर है, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो जीवा है ना, ए और बी अभी मान लेते हैं हम, उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई ए बी बराबर दे रखा है चौदह रूट थ्री सेंटीमीटर, चौदह रूट थ्री सेंटीमीटर दिया गया है, चौदह रूट थ्री सेंटीमीटर हो तो इन वृत्तों का, इन वृत्तों के परिधि का योग क्या होगा? अब वृत्त का परिधि का फॉर्मूला आपको पता होगा कि वृत्त का परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, एक वृत्त। तो वृद्धों माने वृत्तों को बोला है तो दोनों वृत्त का निकालना है तो टू पाई आर और एगो लेना होगा, two pi r plus two pi r, ठीक है, two pi r plus two pi r होगा, बोलेंगे सही बात है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर पाई आर टोटल हो जाएगा कि नहीं, दो पाई आर दो पाई आर, चार पाई, चार पाई आर हो जाएगा। आप बोलेंगे हमको चार का भी मान पता है, पाई का भी मान है, हमको सिर्फ आर का वैल्यू चाहिए, आर का वैल्यू चाहिए। तो अभी आपको मैंने क्या बताया, आर का वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपको पता है कि ए बी अगर दे दिया जाए कि ए बी की लंबाई क्या होता है, रूट थ्री आर होता है, रूट थ्री आर होता है, लेकिन इस ए बी का मान आपको पता है चौदह रूट थ्री है, आप बोलेंगे सही बात। और यहाँ से आपको आर तो चाहिए ना, तो आर अगर निकालेंगे यहाँ से तो ये रूट थ्री मेरा क्या होगा, नीचे आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आएगा। यहाँ पर क्या होगा आर, तो रूट थ्री से रूट थ्री कर जाएगा तो आर बराबर क्या होगा, फोर्टीन हो जाएगा। आप बोलेंगे सही बात है। और इसको अगर बेसिक मेथड से करेंगे ना तो अभी बहुत चीजें लग जाएगा, लेकिन ये आपको एकदम वो वाला बता दिया, हवा हवाई में काम हो जाएगा दो तीन सेकंड में। अब आर पता चल गया कि चौदह है तो चार गुना बाईस बटे सात यहाँ पर होगा, चार गुना बाईस बटे सात और यहाँ पर चौदह, ठीक है, तो सात दुगने चौदह हो जाएगा, बाईस दुगने चौवालीस, चौवालीस गुना चार कितना हो जाएगा, चार चार सोलह के छह हाथ में एक, चार चार सोलह एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर। उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए वो जरूर बताइएगा, ठीक है, कंसेप्ट आप समझ पाए होंगे, मैं आशा करता हूं ऐसा, ठीक है। मैंने आज की क्लास को 18 नंबर से शुरू किया है और 18 19 नंबर से शुरू किया है और आगे बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हुए चलेंगे। देखिए सवाल क्या कहता है, अगला सवाल ज्योमेट्री का क्या कहता है कि त्रिभुज एक्स वाई जेड में पी और क्यू क्रमशः एक्स वाई और वाई जेड भुजाओं पर स्थित बिंदु पी क्यू और वाई जेड के समांतर है और पी क्यू वाई जेड तीन अनुपात आठ है, एक्स वाई बराबर अट्ठासी सेंटीमीटर है, तो एक्स पी की लंबाई कितना होगा। इस सवाल को मैंने इस तरह के सवाल भी आपको पीछे पहले कराए हैं, ठीक है। एक्स वाई जेड है इस प्रकार से, ये इस प्रकार से एक्स वाई जेड, ये एक्स ये वाई और जेड, एक पी क्यू है, ठीक है, एक पी क्यू है जो कि समानांतर है, ये दोनों समानांतर है, ठीक है, समानांतर है। उसके बाद कहा जाता है कि पी और क्यू और वाई जेड का वैल्यू तीन अनुपात आठ है, पी क्यू ये तीन है, ये आठ है। तो आपको पता है कि ये चीजें जब बराबर होता है, ये चीजें बराबर होता है तो इसका मतलब क्या नियम होता है, तो इसका नियम होता है एक्स पी, यहां पर देखिए एक्स पी बटे एक्स वाई पूरा वाला, एक्स वाई ये क्या है, एक्स वाई है, बराबर होता है किसका, पी क्यू बटे वाई जेड का, और ये बराबर होता है किसका, एक्स क्यू बटे एक्स जेड का। तीनों आपस में बराबर होता है जब इस टाइप से कंडीशन दिया जाता है। और ये वाला नहीं दिया जाएगा तब क्या होता है, तब एक्स पी, एक्स पी बटे पी वाई बराबर होता है एक्स क्यू बटे क्यू जेड का। पिछले क्लास में भी बहुत अच्छी तरह से बताया था। तो इसका जिक्र नहीं किया गया, हमसे मान किसका, किसका पूछा गया वो देखिए, आपको एक्स की मान, एक्स पी का मान पता करना है, ठीक है। तो अर्थात आप इसको हम थोड़ा सा भी मिटा देते हैं। देखिए पी क्यू का मान कितना है, पी क्यू का मान आप बोलेंगे भैया यहाँ पर पी क्यू का मान दिया गया है, देखिए पी का क्यू का मान थ्री है और वाई जेड का मान कितना है, आठ है, यहाँ पर आठ, तीन और आठ, तो एक्स की पी का भी, भी वैल्यू तीन होगा और एक्स वाई का वैल्यू आठ हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स पी का वैल्यू हम तीन लिख सकते हैं यहाँ पर, और एक्स वाई इस पूरे का यहाँ पर लंबाई आठ होगा, ठीक है, आठ लिख सकते हैं, नहीं, नहीं लिख सकते हैं, आप बोलेंगे लिख सकते हैं। अगर पूरे आठ है, एक्स पी अगर पूरे आठ है तो ये पांच हो जाएगा। खैर इसका जरूरत नहीं पड़ेगा हमको, क्योंकि क्यों नहीं जरूरत पड़ेगा वो बताते हैं। जैसे एक्स वाई का वैल्यू सवाल में अट्ठासी दे रखा है, एक्स वाई यहां से यहां तक की वैल्यू अट्ठासी दे रखा है और आपका निकल रहा है यहाँ पर अनुपात में कितना आठ, तो आठ के बराबर अट्ठासी होगा, आठ के बराबर अट्ठासी, तो एक के बराबर कितना होगा अट्ठासी बटे आठ यानी कि ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह। तो एक के बराबर अगर ग्यारह हो रहा है, एक के बराबर ग्यारह हो रहा है तो एक्स पी यहाँ पर तीन है, तो तीन गुना ग्यारह बराबर कितना हो जाएगा तैतीस हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा तैतीस, ठीक है। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो सवाल में तो भाई साहब पूरा का पूरा कितना अट्ठासी दे रखा है ना, अट्ठासी दे रखा है तो तीन का वैल्यू तैतीस हुआ, और अगर ग्यारह ये पांच का वैल्यू तब कितना हो जाएगा पचपन हो जाएगा, पचपन हो जाएगा तो ये अट्ठासी पूरा हो जाएगा यहाँ पर। खैर इसका आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो डायरेक्ट हमने कर दिया है, कोई ज्यादा झमेला नहीं किया, आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए वो बताइएगा, तो ठीक है। देखिए इस एक्स वाई का सवाल में अट्ठासी वैल्यू दे रखा था और इस यूनिट में आठ है, यहाँ पर एक्स वाई का वैल्यू यहाँ पर ये आठ है, तो आठ के बराबर अट्ठासी कर दिए तो एक का वैल्यू हमें पता चला कि ग्यारह है, एक का वैल्यू पता चला ग्यारह है, तो एक्स पी यहाँ पर तीन है, तो एक अगर ग्यारह है तो तीन कितना होगा, तीन गुना ग्यारह बराबर तैतीस हो जाएगा, तो तैतीस इसका सही उत्तर हो गया। उम्मीद करें आप चीजें समझ पाए होंगे। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि यदि दो बेलनों के आयतन का अनुपात छह अनुपात एक है और उनकी ऊंचाई का अनुपात एक अनुपात छह है तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा, ठीक है, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा। तो बेलन का देखिए सवाल क्या कहता है कि यदि दो बेलन का आयतन अनुपात, आयतन यानी कि वॉल्यूम, वॉल्यूम बराबर कितना दिया है छह अनुपात एक है, ठीक है, और उनकी ऊंचाई का अनुपात यानी कि हाइट का अनुपात दे रखा है कितना एक अनुपात छह, ठीक है, तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात चाहिए यानी कि आर का वैल्यू चाहिए आपको, आर का वैल्यू चाहिए, आर का वैल्यू। तो इस तरीके का सवाल बनाने के लिए आपको पता होगा क्या हो कि बेलन का आयतन बराबर फॉर्मूला, आयतन बराबर क्या फॉर्मूला होता है, बेलन का आयतन बराबर फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई कांस्टेंट हमको लेना नहीं है, हमको हमको आर स्क्वायर का वैल्यू चाहिए, यानी कि आर का वैल्यू चाहिए कि नहीं चाहिए। अगर यहाँ पर आर का वैल्यू चाहिए तो ये एच मेरा क्या होगा, आयतन से डिवाइड हो जाएगा, आयतन से डिवाइड हो जाएगा, तो यानी कि छः छः अगर मुझे एच का चाहिए तो आयतन बटे ऊंचाई कर सकते हैं, मतलब आयतन को ऊंचाई से भाग दे देना है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात। तो छह अनुपात एक जो है ना, तो छह बटा एक भागा कर रहे हैं किससे, हाइट से। हाइट क्या है, एक बटा छह, तो ये कैसे हो जाएगा, यहाँ पर छह चौक छत्तीस हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर कितना छत्तीस अनुपात एक हो जाएगा, ठीक है। तो ये आर स्क्वायर निकलेगा, कितना निकलेगा, छत्तीस अनुपात एक। तो आर स्क्वायर का वैल्यू अगर छत्तीस अनुपात एक है तो आर का वैल्यू कितना होगा, इधर रूट चढ़ेगा तो छत्तीस का रूट छह हो जाता है और एक का रूट एक ही निकलता है, तो छह अनुपात एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाए होंगे, ठीक है। जैसे आपको पता होगा, थोड़ा सा सॉरी यार तार गिर गया, तो पता था कि आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो पाई का वैल्यू को लेने का, पाई कांस्टेंट है, पाई को हटा दिया हमने, हमको आर का वैल्यू पता करना है ना, तो अगर आर का वैल्यू चाहिए तो एच मेरा नीचे आ जाएगा, यानी कि आयतन को भगा कर देना ऊंचाई से, तो आयतन छह अनुपात एक है, यानी कि छह बटे एक, ठीक है। फिर बटे में आएगा, फिर ऊंचाई क्या है, एक बटा छह हो जाएगा यहाँ पर छह, तो छह चौक हो जाएगा छत्तीस, और यहाँ पर ये सामने सामने जुड़ता तो एक, तो छत्तीस अनुपात एक आया आर स्क्वायर का वैल्यू, लेकिन स्क्वायर आर स्क्वायर का वैल्यू नहीं चाहिए, सिर्फ त्रिज्या चाहिए। तो आर का अनुपात क्या हो जाएगा, अगर स्क्वायर है तो इधर बढ़ जाएगा रूट, जैसे ही रूट बैठेगा तो छह अनुपात एक आ जाएगा। इतनी सी बात उम्मीद कर रहे हैं आप समझ पाए होंगे, ठीक है। अगले सवाल पर बात करते हैं, आ जाइए। अगला सवाल देखिए क्या कहता है, अगला सवाल क्या कहता है कि यदि गोले की त्रिज्या दस प्रतिशत कम कर दी जाए तो गोले का आयतन कितने प्रतिशत कम हो जाएगा, ठीक है। गोले का आयतन रेशियो ले लेते हैं, दस परसेंट का मतलब क्या होता है, दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटा दस, अगर दस परसेंट कम किया यानी कि दस किया पहले उसके नौ, गोले का आयतन बराबर क्या फॉर्मूला होता है, गोले का आयतन बराबर फॉर्मूला होता है four by three pi r cube. तो पाई आर क्यू ये तो कांस्टेंट टर्म है, कट गया, यानी कि आर क्यू का वैल्यू चाहिए, तो ये एगो आर का मान है, ये एक आर का मान है, ठीक है, ये एक त्रिज्या का मान है, तो आर क्यू चाहिए तो इसका तीन बार कर देंगे, फिर दस से नौ हो जाएगा, फिर दस से नौ हो जाएगा, ठीक है। तो दस का क्यू बराबर हजार होता है और नौ का क्यू बराबर सात सौ उनतीस होता है। तो कितना कम है, कम कितना है, तो आप देखेंगे, देखिए इससे कितना कम है ये, तो <clears throat> इधर यहाँ इकहत्तर यानी कि दो सौ इकहत्तर की कमी, इसको प्रतिशत में बताना है, तो दो सौ इकहत्तर की कमी है, किससे, किससे कमी है भैया, हजार से कमी है, तो नीचे हजार और प्रतिशत में निकालने के लिए हंड्रेड परसेंट से गुना कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो खिसक जाएगा, नीचे एक जीरो है, एक संख्या बाद पॉइंट लगा दीजिए, सत्ताईस पॉइंट वन परसेंट की क्या हो जाएगा, कमी हो जाएगा, सत्ताईस पॉइंट वन परसेंट की कमी, ये डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ये चीज आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए, बहुत आसान बनते हैं, ठीक है। गोले के आयतन बराबर डायरेक्ट आपको पता है कि आयतन निकालना यानी कि आर क्यू होगा डायरेक्ट, प्रतिशत में कमी हो रहा है, दस परसेंट की कमी या वृद्धि परसेंटेज में आपको पढ़ा रखे हैं कि कमी बोलता है, अगर आयतन निकल जाएगा तो क्यू स्क्वायर बोलेगा तो दो बार कर देते हैं हम, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक नहीं है आपको। अगला सवाल देखिए, तो देखिए अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल कुछ इस प्रकार से है कि नीचे दिए गए रेखा आलेख में चार वस्तुओं का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दर्शाया गया है, ठीक है, और कह रहा कि एम और एन के क्रय मूल्य का पी और क्यू के विक्रय मूल्य से मतलब अनुपात निकालना है, ठीक है। तो एम और एन का क्रय मूल्य यानी कि एम यहाँ पर है और एन यहाँ पर है, ब्लू वाले दाग क्रय मूल्य है यानी कि ये वाला क्रय मूल्य है और ये वाला मेरे विक्रय मूल्य है, तो एम एन का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, ठीक है, तो चार सौ और छह सौ यहाँ पर ग्यारह सौ पचास हो जाएगा, मतलब एक हजार पचास हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, एक हज़ार पचास हो गया और यहाँ पर अनुपात लगा दीजिए आप, इस पी और क्यू का विक्रय मूल्य का, तो विक्रय मूल्य कितना, छह सौ, नौ सौ हो जाएगा पंद्रह सौ, तो यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह सौ, इसको काट दीजिए, ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, आप बोलेंगे सही बात है, पाँच से अगर काटेंगे तो पाँच दूने दस, एक बार में पाँच से ये चल जाएगा कितना बार में, तीन बार में, फिर कटेगा, बिल्कुल कटेगा, तीन से सात बार में, तीन से दस बार में, यानी कि सात अनुपात दस इसका सही उत्तर हो जाएगा, सी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। मैं आपको इसको दूसरा बार बता देता हूं कि एम और एन का क्रय मूल्य बोला गया है, तो एम यहाँ पर है, एन यहाँ पर है, इसका क्रय मूल्य लेना है, तो क्रय मूल्य लेंगे तो क्रय मूल्य कौन कौन वाला है, तो ये ब्लू वाला लाइन क्रय मूल्य है, तो एम का क्रय मूल्य चार सौ है और एन का क्रय मूल्य साढ़े छह सौ है, तो इसको ले लिया। उसके बाद पी और क्यू का विक्रय मूल्य लेना है और उसका अनुपात निकाल देना है, तो पी यहाँ पर है, पी के सेंटर में जो रहेगा उसको लेना है और क्यू के सेंटर में जो रहेगा उसको लेना है, तो नौ छः पंद्रह सौ हो जाएगा, तो बस इसको मैंने काट दिया और आंसर आ जाएगा सात अनुपात दस। उम्मीद करें चीज़ आप समझ पाएंगे, बहुत सा आसान सा सवाल होता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल नीचे सेम टू सेम सवाल है कि नीचे दिए गए दंड आलेख में अलग अलग वर्षों में कंपनियों को एल और एम का व्यय को दर्शाया गया है, ठीक है। आगे और कुछ कंडीशन देखिए, तो यहां पर देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि L2 वर्ष में कंपनी एल का व्यय Y3 वर्ष में एम के व्यय का तैतीस पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत है, तो L2 वर्ष में कंपनी एल का व्यय, तो L2 यहां पर है, L2 में कंपनी एल का व्यय, एल का, तो एल मेरा कौन सा है, ये वाला एल है, तो ये 400, यहां पर कितना व्यय किया 400, ठीक है 400। उसके बाद आगे कहा जा रहा है कि Y3 वर्ष में, तो Y3 वर्ष में Y3 वर्ष में M का Y, M यानी कि M मेरा रेड वाला है, तो रेड वाला Y कितना है 600 है, तो 600 करेंगे और इंटू हंड्रेड परसेंट निकालना है। सवाल कहता है कि ये तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट है, लेकिन हम देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये बताना है कि पहला सही है कि दूसरा का सही है, ठीक है। तो वही चीज हम बताने का यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आज अब देखते हैं, इसको चेक करते हैं, या दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, दो दूने चार, दो तिया छह, तो अब दो सौ बटे तीन हो गया, दो सौ बटे तीन, तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ अठारह, तीन सौ अठारह मतलब छियासठ पॉइंट छह छह हो जाएगा, जबकि ये नहीं है, ये तैतीस पॉइंट, ये पहला वाला मेरा क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा वाले स्टेटमेंट को देख लीजिए, दूसरा वाला स्टेटमेंट क्या कहता है कि वाई, वाई फाइव मतलब ईयर फाइव में, वाई फाइव मेरा कहाँ है, यहाँ पर, वाई फाइव में वर्ष एम का वाई, एम मेरा कौन सा है, एम मेरा रेड वाला है, तो ये तीन सौ है, तो तीन सौ रखेंगे, ठीक है, इसका वाई। और Y, Y four, Y four वर्ष में एल का वाई, वाई फोर वर्ष में एल का वाई, एल मेरा ये है ब्लू वाला, तो यहाँ पर वाई कितना है तीन सौ, तो बटा तीन सौ। और इनका कह रहा है वाई का हंड्रेड प्रतिशत है, तो हंड्रेड परसेंट परसेंटेज निकालने के लिए हंड्रेड परसेंट, तीन सौ से तीन सौ कट जाएगा, हंड्रेड परसेंट आ रहा है, हंड्रेड परसेंट आ रहा है, सवाल भी हंड्रेड परसेंट कह रहा है, यानी कि ये बी नंबर मेरा दूसरा नंबर सही है, तो ओनली टू आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो उम्मीद करें ये भी चीज आप समझ पाए होंगे। अगले सवाल पर बात करते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल कुछ इस प्रकार से कि निम्नलिखित तालिका में वर्ष 2020 से 2022 तक एक परिवार के व्यय दर्शाया गया है। इस समय अवधि में ऋण के ब्याज पर व्ययों का औसत धनराशि कितनी है? ऋण के ब्याज पर, याद रखिएगा ऋण के ब्याज पर, तो ऋण का ब्याज यहाँ पर कौन सा है? तो ऋण का ब्याज सबसे अंतिम वाला है, इंटरेस्ट ऑन लोन, तो इसका औसत ब्याज निकालना है। तो देखिए यहाँ पर छियासी हजार, छियानवे हजार, एक लाख, तो सभी को जोड़ देंगे तो हो जाएगा चीजें, बोलेंगे सही बात है। तो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो, तो अंतिम में हो गया तीन जीरो, एक दो तीन, ठीक है। उसके बाद देखिए ये ए, इसका जीरो, यहाँ पर छह और छह बारह, बारह के दो हाथ में रहा एक, उसके बाद ये जीरो और नौ, नौ और आठ सत्रह और एक अट्ठारह के आठ हाथ में रहा एक, और यहाँ पर एक खाली बचेगा, एक और एक दो, और ये कितना आदमी एक दो तीन, क्योंकि इसका औसत निकालना है तो बटा थ्री कर देंगे, तो तीन से इसको काटिए, तीन नाम सत्ताईस, तीन चौका बारह, पीछे तीन जीरो लगा दीजिए, तो ये हो गया चौरानवे हजार, इसका सही उत्तर हो जाएगा चौरानवे हजार, जो कि ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर राइट दिख रहा है। उम्मीद करें ये भी सवाल आप समझ पाए होंगे। यहाँ पर 25 सवाल खत्म हो जाता है, अब हम पीछे आते हैं, 19 से पीछे आ रहे हैं, ठीक है, 19 से पीछे आ रहे हैं, यानी कि 18 से आप सॉल्व करेंगे, ठीक है। आज ये देखिए इस सवाल को, इस सवाल को भी बहुत सारे सवाल आपको कराए हैं और फिर भी यहाँ पर आसान तरीके से करा देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर आपको कंसेप्ट पता है ना तो एक सेकंड में, एक त्रिभुज एक्स वाई जेड में, एक त्रिभुज है, एक त्रिभुज है X Y Z, X Y Z, एक त्रिभुज एक्स वाई जेड में परिकेंद्र, इस <clears throat> सी इस त्रिभुज का परिकेंद्र है, तो सी इस त्रिभुज का परिकेंद्र, परिकेंद्र कहां पर होता है आपको पता होगा कि यहां पर परिकेंद्र होता है, ठीक है। तो ये मेरा सी मेरा परिकेंद्र है, तो एंगल वाई बराबर 50 डिग्री, एंगल वाई बराबर ये 50 है, ठीक है, यहीं पर लिखते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जेड बराबर 70 डिग्री, ये जेड मेरा 70 है, ठीक है, जेड 70 है, तो एंगल वाई सी जेड का मान कितना हो गया, यानी कि सी का मान पूछा गया, तो आपको पता होगा त्रिभुज का तीनों का कोणों का मान 180 होता है, तो ये 50 है ये 70 है, सात पांच बारह एक सौ बीस हो गया, तो ये अगला कितना होगा, 80 होगा, 120, एक अगला कितना होगा, तो अगला 60 होगा, तभी तो 180 होगा, 60 होगा, होगा कि नहीं होगा, ये 70 ये 50 तो ये 60। अब आपको परिकेंद्र पता होगा कि जब परिके इस कोण मान का जो भी मान होता है ना, अगर आपको इसके केंद्र पर मान आपको पूछा जाता है, तो अगर ये थीटा है तो यहाँ पर टू थीटा है, टी थीटा हो जाता है, अगर ये थीटा है तो ये टू थीटा, तो यहाँ पर 60 है तो 60 का दो गुना 120 डिग्री आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप बोलेंगे भैया ये तो यार हमने वृत्त में पढ़ा था, तो सही बात है, वृत्त ये है, यहाँ से एक जीवा खींचा जाता है, ठीक है, तो इसका परिकेंद्र अगर इसी जीवा से परिधि पर कोण बढ़ रहा है तो इसका परिकेंद्र में क्या कोण बनेगा, यही वाला सेम टू सेम यहाँ पर क्या बनेगा, अगर ये थीटा बनता है तो यहाँ पर टू थीटा बनता है, तो इसी को यहाँ पर परिकेंद्र कहते हैं। सेम चीजें लॉजिक लगता है, कोई बड़ी बात नहीं है। उम्मीद करें आप समझ पाए होंगे। इसको मैंने क्या किया है, इसको कुछ नहीं, त्रिभुज एक्स वाई जेड आपको दिया गया था, दो भुजा का मान पता था पचास और सत्तर, तो तीसरा का आप निकाल सकते हैं, क्योंकि त्रिभुज का तीनों भुजा का मान 180 होता है, 180 में से ये पचास और ये सत्तर, सात पांच बारह एक सौ बीस तो खत्म हो गया, तो कितना दे दें, तो साठ, यानी कि अगला मान साठ होगा, तो ये साठ है तो इसका पूछा गया, तो ये थीटा होता है तो ये टू थीटा होता है। ये चीज आपको मैंने बता रखा है, तो ये 120 डिग्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करें चीज आप समझ पाए होंगे। अगला सवाल, अगला सवाल देखिए, बहुत आसान सा सवाल है, इससे आसान सवाल आप कभी नहीं देखे होंगे जीवन में, ठीक है। देखिए एक त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू दस सेंटीमीटर, क्यू आर बारह सेंटीमीटर और अर्ध परिमाप सत्रह सेंटीमीटर है, तो पी, पी आर की लंबाई क्या होगा? कोई भी एक त्रिभुज है जिसका एक भुजा, दो भुजा, तीसरा भुजा निकालना है, तो त्रिभुज का परिमाप क्या होता है? सभी कोनों को जोड़ देंगे, ठीक है, सभी को मिला के जोड़ देंगे, यही तो परिमाप होता है। परिमाप का मतलब साइड साइड का योग, ठीक है, साइड साइड का योग। तो पी देखिए अर्ध परिमाप सत्रह सेंटीमीटर दिया गया, अर्ध परिमाप सत्रह है, तो किसी चीज का अगर आधा सत्रह है तो पूरा परिमाप क्या हो जाएगा? तो चौंतीस हो जाएगा। तो पूरा परिमाप आप हमने पहले ही निकाल दिया कि चौंतीस है, ठीक है। उसके बाद पी क्यू बराबर दस दिया है तो दस, उसके बाद क्यू आर बराबर बारह है तो बारह, निकालना क्या है वो देखिए, और पी आर की लंबाई निकालना है तो पी आर हम निकालेंगे, और ये त्रिभुज का परिमाप यहाँ पर चौंतीस है, चौंतीस, ठीक है, चौंतीस। आपको इसको दो चीजें कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर परिमाप निकाल दिया पूरा, अगर नहीं निकालते तो यहाँ पर सत्रह रखते, सत्रह रखते तो यहाँ पर बटे टू करते, तो फिर टू उधर जाता तो चौंतीस हो ही जाता है। उसको पहले ही हमने अर्ध परिमाप का डबल करके परिमाप निकाल दिया। अब यहाँ से पी आर निकल जाएगा तो आप बोलेंगे सही बात है, बा, बा, यहाँ पर देखिए बारह दस बाईस, बाईस बराबर के ऊपर ही जाएगा तो घटेगा, तो बाईस इसमें घटेगा तो चार में से दो घटेगा तो दो, तीन में से दो घटेगा तो एक, यानी कि पी आर का वैल्यू कितना हो जाएगा बारह। कहाँ पर आंसर है? ये वाला आपका सही उत्तर, ठीक है। किसी प्रकार की समस्या दुविधा आपको नहीं होना चाहिए यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल ये सबसे आसान सवाल, मतलब क्या बोलेंगे आपको, ये चीज आपको पता होगा, कई बार आपने कराया है। देखिए ये कहता है कि फोर कॉट ए बराबर पांच है, फोर कॉट ए बराबर पांच है, तो आप यहाँ पर ये चीज कर सकते हैं। आप बोलेंगे देखिए कॉट ए बराबर फाइव बाई फोर तो कर ही सकते हैं, इतनी सी बात में आप सहमत करते हैं कि नहीं करते? इस फाइव को मैंने बराबर की पट्टी, अब आ गया ये चीजें, अब खेल हम खेल देंगे, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं। अब कॉट बराबर क्या होता है, कॉट आप बोलेंगे कॉट बराबर हमें नहीं पता, हमने आपको तीन ही चीज याद करने के लिए बोले थे कि भैया देखो यार साइन का याद रखिए आप, साइन थीटा बराबर पी बाई एच होता है, कॉस थीटा बराबर याद रखिए आप बी बाई एच होता है, और टेन थीटा आप याद रखिए, बस आप आपको कुछ याद रखने का जरूरत नहीं है, पी बाई बी। तो टेन का ही उल्टा क्यू कॉट होता है, तो टेन अगर पी बाई बी है तो कॉट क्या होगा, ये बी हो जाएगा और ये पी हो जाएगा, ठीक है। तो पी बी है, एच का मान पता करना है, एच कैसे करेंगे, अंडर रूट में ले लेते हैं इसको, अंडर रूट में पांच का स्क्वायर पच्चीस और चार का स्क्वायर सोलह, पच्चीस और पांच कितना हो जाएगा, पच्चीस, मतलब पच्चीस और सोलह कितना हो जाएगा, पच्चीस और सोलह यहाँ पर हो जाएगा, देखिए छह पांच ग्यारह चार, अंडर रूट में इकचालीस हो जाएगा, अंडर रूट में इकचालीस। आपको पूछा क्या जा रहा है उसको देखिए, आपको पूछा क्या जा रहा है, आपको पूछा इस प्रकार जा रहा है कि छह सेक ए या टेन ए, तो छह आगे है तो छह रख दीजिए, ठीक है। सेक किसका उल्टा है, तो कॉस का उल्टा सेक होता है, तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है, ये मेरा किसका वैल्यू है, एच का वैल्यू, याद रखिए कॉस थीटा बराबर होता है बी बाई एच, तो इसी का उल्टा सेक होता है, तो सेक, सेक का एच बाई बी होगा, तो एच का वैल्यू यहाँ पर रूट अंडर कितना है इकचालीस, इकचालीस बटे बी का वैल्यू आपको ऊपर से ले लेना पांच है, पांच। आगे क्या कहा जा रहा, आगे कहा जा रहा है टेन ए, टेन ए का वैल्यू पी बाई बी होता है, पी बाई बी यानी कि पी का वैल्यू चार और बी का वैल्यू पांच, तो चार बटे पांच यहाँ पर रख देंगे, चार बटे पांच। अब कुछ कटेगा तो नहीं कटेंगे, छह चौके चौबीस यहाँ पर हो जाएगा, चौबीस रूट यहाँ पर फोर्टी वन बटे पांच पचे हो जाएगा पच्चीस, और ये हो जाएगा आपका सही उत्तर, चौबीस रूट इकचालीस बटे पच्चीस, चौबीस रूट इकचालीस बटे पच्चीस, ये वाला आपका सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाएंगे। देखिए सवाल को आप प्रैक्टिस कीजिएगा, ऑटोमेटिक बनेंगे, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं आपको मैंने पूरा विश्लेषण में बताया, कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से करके लेके चले जाएंगे आप, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल किस प्रकार से है। सवाल मेरा क्या कहता है कि कॉस पचास plus A minus sine forty minus A, cos forty degree या सेक फोर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होगा, जिसका वैल्यू हो जाएगा आपका जीरो। कैसे हुआ उसको बता देते हैं कैसे हो रहा है। कि देखिए आपको पता होगा कि ए प्लस बी बराबर नाइन्टी डिग्री होता है, तब, तब होता है साइन ए बराबर कॉस बी होता है। साइन ए बराबर कॉस ए, यानी कि साइन के जगह, साइन ए के जगह पर कॉस बी रख सकते हैं, कॉस ए के जगह पर, कॉस बी के जगह पर साइन ए रख सकते हैं। उसी प्रकार टेन के कॉट और कोसेक से, <clears throat> सेक और कोसेक में हो जाता है, रिलेशन बनता है टेन कॉट में, सेक कोसेक में, ठीक है। उसी प्रकार से, तो उसी प्रकार से इस दोनों एंगल को आप जोड़ेंगे ना, तो देखिए यहाँ पर देखिए पचास प्लस ए प्लस यहाँ पर क्या है फोर्टी माइनस का ए, तो प्लस माइनस कट जाएगा, तो पचास और चालीस कितना हो जाएगा नब्बे हो रहा है, नब्बे हो रहा है, यानी कि इस पूरे के जगह पर, इस पूरे ज-, इस साइन के जगह पर इस कॉस फिफ्टी को रख सकते हैं हम। तो जैसे ही रखेंगे तो ये कट के पूरा मेरा जीरो हो जाएगा। आप बोलेंगे ये होता है कि नहीं होता वो बताइए आप। जैसे मान लेते हैं कि इस पूरे के जगह पर यहाँ पर देखिए कॉस एंगल क्या है पचास प्लस ए है, तो इस दोनों का एंगल नाइन्टी है, तो नाइन्टी होगा तो कॉस बराबर कॉस एंगल ए के जगह पर ही ना, तो ये पूरा है, ए के जगह पर ये पूरा रखा है, तो कॉस ए बराबर क्या होता है, इसके जगह पर साइन जो ये है इसके जगह पर हम माइनस इसी को लिख सकते हैं कि कॉस फिफ्टी प्लस ए हम लिख सकते हैं, तो ये ये कट जाएगा तो जीरो बचेगा। अब बोलेंगे सही है, इतना दूर आप समझ गए। अब देखिए अब नीचे क्या है, अब नीचे आप समझ गए ना इतना। अब देखिए जैसे यहाँ पर कॉस फोर्टी डिग्री है, कॉस फोर्टी डिग्री, तो इस सेक को हम चेंज कर सकते हैं one by cos forty degree में। आपको पता होगा कि सेक बराबर क्या होता है वन बाई कॉस, ठीक है। तो ये फोर्टी से फोर्टी कट जाएगा तो नीचे वन बचा, तो जीरो बाई वन बराबर क्या होता है जीरो होता है। आंसर आपका ये वाला। I hope ये चीजें आप समझ पाए होंगे। अगले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला सवाल बहुत बेहतरीन सा सवाल, अलजेब्रा का सवाल है। क्या कहता है कि ए बराबर सात है, वाई बराबर टू है, ये पूछा गया है। तो देखिए A cube minus B cube, A cube इसको सॉल्व करेंगे किस प्रकार से, A cube minus B cube का आपको फॉर्मूला होता पता होगा क्या होता है, एक्स माइनस वाई, ए के जगह पर ये है, वो उसके जगह पर ये है, यहाँ पर हो जाता है X square plus Y square plus X Y, ये फॉर्मूला होता है A cube minus B cube का, ठीक है। बटे बटे दो लकीर कैसे आ गया भाई, बटे, अरे रुक जा यार, ठीक है, बटे x square minus y square. तो a square minus b square का फॉर्मूला आपको पता होगा, x minus a x plus b, मतलब a minus b a plus b होता है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस वाई और एक को लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई। इतनी सी बात में आप सहमत मेरा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? यहाँ पर देखिए a square minus b square का क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी और यहाँ पर ए माइनस बी। देखिए एल्जेब्रिक फॉर्म में ना आपको कभी तो इस फॉर्म को इस फॉर्म में लाना पड़ेगा, कभी इस फॉर्म को इस फॉर्म में लाना ही होगा, ठीक है। तो इस चीज को याद रखना आपको। उसके बाद माइनस में क्या है, माइनस में थ्री एक्स वाई है और नीचे है एक्स प्लस वाई। आप सॉल्व कर लेंगे, देखिए एक्स ये कट जाएगा, यहाँ पर कटेगा कि नहीं कटेगा, नीचे दोनों सेम है तो नीचे दोनों एक्स प्लस वाई आएगा। उसके बाद देखिए x square plus y square plus x y में माइनस थ्री एक्स वाई घट जाएगा, तो x square plus y square plus x y में माइनस थ्री एक्स वाई घटेगा। तीन गो एक गो एक्स में तीन गो एक्स वाई चला जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस टू एक्स वाई। तो x square plus y square minus two x y, यानी कि a square plus b square minus two a b, ये किसका फॉर्मूला होता है, तो ये ए, ए प्लस बी का क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो उसी प्रकार से एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, तो एक्स का वैल्यू यहाँ पर कितना है, यानी कि ए का वैल्यू यहाँ पर कितना है, यहाँ पर एक्स है, माफ कीजिएगा, एक्स का वैल्यू सात है और वाई का वैल्यू दो, तो सात में से दो घटेगा पांच, पांच का स्क्वायर हो जाएगा आपका पच्चीस, और सात में से दो जोड़ देंगे तो हो जाएगा नौ, तो अर्थात नौ बटा पच्चीस इसका सही उत्तर हो जाएगा, पच्चीस बटा नौ इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये बात आपको समझ में आया कि नहीं आया? विदाउट फॉर्मूला आप नहीं कर पाएंगे, आप झूठे बोल देंगे कि ऐसे हो जाएगा ऐसे हो जाएगा तो संभव नहीं है, ठीक है। इसको काट छीट आपको करना ही पड़ेगा। उम्मीद करें ये चीजें कुछ था नहीं यार। A cube minus b cube का हमने फॉर्मूला लगाया कि x minus y x square plus y square x y होता है। उसके बाद नीचे का formula a square minus b square का हमने फॉर्मूला में तोड़ दिया और बाकी चीजें कर दी। उम्मीद है कि आप चीजें समझ पाए होंगे, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि a plus b plus c equal to zero है, a square plus b square plus c square forty दिया रखा है, तो four a plus four b plus four c a का वैल्यू कितना होगा। आपको ये चीजें पता है क्या कि a plus b plus c का होल स्क्वायर क्या होता है फॉर्मूला, ये होता है a square plus b square plus c square plus two को कॉमन लेके a b plus b c plus two c a, ठीक है। तो टू कॉमन आ जाता है, मतलब two a b plus two b c plus two c a, सब में ऐसे होता है। तो टू को मैंने डायरेक्ट यहाँ पर कॉमन ले लिया, तो two a b two b c तो प्लस टू सी ए हो गया, ठीक है। अब देखिए आप कुछ चीजें हम यहाँ पर कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर ये है ना, तो इसको बराबर की ई पट्टी ले आइए आप, तो यहाँ पर a plus b plus c का वैल्यू तो जीरो है, तो जीरो का स्क्वायर करेंगे तो जीरो ही, इस टोटल का वैल्यू को बराबर की ई पट्टी आ जाएगा, तो a square plus b square plus c square बराबर टू, यहाँ अंदर में A B plus B C plus C A, ठीक है। अब चीजों को समझते हुए चलिएगा, ये zero A plus B plus इसका स्क्वायर का मान कितना फोर्टी है, तो इसके जगह पर फोर्टी रख देते हैं और लिखेंगे नहीं बार बार, ठीक है, इसके जगह पर माइनस फोर्टी, तो इसका वैल्यू तो माइनस फोर्टी हो गया। अब देखिए two A B plus B C plus C A बराबर माइनस फोर्टी है, टू। आपको सवाल में क्या पूछा गया, four A B four B C four four C A है कि नहीं, तो इसको हम फोर कॉमन लेके A B plus B C plus C A तो लिख ही सकते हैं ना। तो दो का वैल्यू इतना है, तो इसको चार बनाने के लिए गुना टू, तो चार हो जाएगा, फोर ए बी ये पूरा आ जाएगा यहाँ पर, तो इसको गुना टू कर देंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस अस्सी आ जाएगा, बस हो गया माइनस अस्सी आपका ये वाला आंसर। I hope चीजें आप समझ पाए होंगे, कोई बड़ी चीज नहीं है, ठीक है। एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज पर काम करता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर निकाला, मतलब आपको दिमाग में क्लिक करना चाहिए कि A plus B plus C का होल स्क्वायर में टूटे उस फॉर्मूला को लगा देंगे तो चीजें मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। तो सवाल प्रैक्टिस कीजिएगा ना, सवाल पर बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करना पड़ता है तभी आपको चीजें होता है, ठीक है। तो अगले सवाल पर बात करते हैं, आ जाइए। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल मस्त सवाल है, किस प्रकार से तोड़ते हुए चलेंगे। देखिए जैसे a minus B A plus B, इसको क्या लिख सकते हैं आप, बोलेंगे भैया इसको A square minus B square आप लिख दीजिए, हमने कुछ किया इसको नहीं लिखा है, ठीक है। उसके बाद A square plus B square, इसको रहने देते हैं यहाँ पर A square plus B square, और आगे जो भी वैल्यू है ना इस दोनों में से टू को अगर कॉमन आउट ले लिया जाए तो अंदर क्या बचेगा, इसको आगे पीछे लिख लेते हैं, ए के पावर में फोर और बी के पावर में एट, आगे पीछे लिख लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वो जानबूझ के उसे देता परेशान करने के लिए, ठीक है। आगे पीछे लिख लेंगे तो कैलकुलेशन आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जैसे a plus B A minus B यहाँ पर था, उसी प्रकार से ए मतलब ए ही है, ये A B A minus B A plus B है, लेकिन पावर में स्क्वायर है, तो इसका और एक बार स्क्वायर कर देंगे तो ए का स्क्वायर का स्क्वायर यानी कि इस प्रकार से है कि नहीं, तो ए के पावर में फोर हो जाएगा, ठीक है, ए की पावर में फोर हो जाएगा। तो उसी प्रकार से ए का पावर में फोर माइनस बी का पावर में फोर, तो इस पूरे टू को हम आगे ले लेते हैं और अगला क्या हो जाएगा यहाँ पर ए के पावर में फोर प्लस बी के पावर में एट। अब फिर से हम formula A plus B A minus B कर रहा है, अरे बाबा यहाँ पर एट नहीं, माफ कीजिएगा यहाँ पर चार है, ठीक है। अब हो रहा है तो फिर इसका स्कोर कर देंगे, यहाँ पर टू आगे रहने देते हैं, A A minus B A plus B, A minus B A plus B, क्या फॉर्मूला होता है, A square minus B square है, A square minus B square, तो ए स्क्वायर की जगह पर चार है तो चार गुने दो बराबर आठ हो जाएगा, यानी कि ए की पावर आठ माइनस बी की पावर आठ, और इससे आगे काम नहीं करेंगे, अगर इतना में आंसर है तो हमको शांति मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए आपको मिल गया ये सी नंबर वाला, ठीक है, यानी कि इसका आंसर दे दिया। उम्मीद है कि आप चीजें समझ पाए होंगे, ठीक है। थोड़े से टाइम नहीं लगते ये सब ज्यादा सवाल में बनाने के लिए, आपको फटाफट दिमाग A minus B A plus B click कर गया कि नहीं कर गया वो बताइएगा। A minus B A plus B उसको तोड़ सकते हैं A square minus B square में, इतनी सी बात है भाई, ठीक है। उसके बाद A square plus B square जो भी था, उसके बाद ये बैठ गया तो ये बढ़ गया, तो इसमें हम रिलेशन ढूंढ दिए, जैसे इसको एक घटा दिए मतलब इसका काम को खत्म कर दिए, तो अब यहां से काम ये निकाल दिया, ठीक है। उम्मीद करें ये चीज आप समझ पाए होंगे। तो चलिए चलते हैं अगले सवाल पर।
अगला सवाल देखिए, अगला सवाल मेरा क्या कहता है कुछ इस प्रकार से। देखिए कहता क्या है कि एक नाव विपरीत, एक नाव के विपरीत नौ घंटे में छत्तीस किलोमीटर जाता है। नौ घंटे में छत्तीस किलोमीटर, छत्तीस किलोमीटर, छत्तीस किलोमीटर, तो एक घंटे में कितना दूर जाता होगा? तो एक घंटे में जाता होगा नौ चौका छत्तीस, यानी कि चार किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया कि चार बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, दूरी छत्तीस था तो छत्तीस बटे नौ कर दिए तो चौका छत्तीस, यानी कि चाल क्या हो गया, फोर किलोमीटर प्रति घंटा। एक घंटे में कितना दूर जाता होगा। ठीक है, आगे देखिए, यानी कि एक नाव के विपरीत, विपरीत मतलब एक्स माइनस वाई, मतलब पानी के विपरीत जा रहा, तो एक घंटे में चार किलोमीटर जा रहा तो चार आप लिखिए। ठीक है, उसके बाद कहा जा रहा है और धारा के अनुकूल, मतलब धारा के साथ, धारा के साथ, धारा के साथ बोलेगा तो एक्स प्लस वाई करना है आपको। धारा के साथ बोलेगा, धारा के साथ समान दूरी को, या तो समान दूरी यानी कि 36 किलोमीटर दूरी को, मतलब जितना भी है समान दूरी को तीन घंटे में तय करती है। तो एक घंटे में चार किलोमीटर जाती है तो तीन घंटे में कितना जाएगा, चार तिया बारह किलोमीटर, तो बारह। अब पूछा जा रहा है तो शांत जल में नाव की चाल पूछा गया। देखिए ये पहला वाला मेरा नाव होता है, एक्स को छोड़ करके जो भी होगा वो धारा वारा होगा, एक्स मेरा नाव होता है। ठीक है, तो एक्स का वैल्यू चाहिए, तो एक्स का वैल्यू चाहिए होता है तो क्या करते हैं, दोनों को जोड़ करके दो से डिवाइड, बारह चार सोलह हो जाएगा, सोलह को दो से डिवाइड जैसे ही करेंगे तो आठ हो जाएगा आंसर, यानी कि इसका हो जाएगा आठ किलोमीटर प्रति घंटा। चाल क्या हो जाएगा, आठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार, क्योंकि ये सभी चीजें क्या है रफ्तार में है, आपको पता होगा। उम्मीद है कि आप चीजें समझ पा रहे होंगे, डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम। ठीक है, कोई यहाँ तक आपको किसी प्रकार की समस्या, विपरीत बोलेगा एक्स माइनस वाई लेना है, धारा के साथ बोलेगा एक्स प्लस वाई लेना है, एक्स नाव की बोलेगा तो ये होगा, अगर धारा की बोलता तो इसको करते हैं, बारह में से चार आठ बटा दो यानी कि चार हो जाता। ठीक है, इतनी सी बात आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया। अगला सवाल बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, किसी राज अकेले एक काम को बीस दिनों में पूरा कर सकता है और प्रताप अकेले उसी काम को राज द्वारा लिए गए समय के आधे समय में पूरा कर सकता है। दोनों मिलकर कुल कार्य का तीन बट्टा पांच भाग, तीन बटा पांच भाग कितने दिन में पूरा करेगा। राज कह रहा कि एक काम को कितना दिन में, बीस काम में। प्रताप क्या कर रहा है, ये जितना दिन में कर रहा है उसके आधे दिन में, यानी कि प्रताप तो आधा दस दिन में करता होगा, तो टोटल काम कितना हो गया, बीस हो गया। तो बीस काम है टोटल, तो राज बीस काम को बीस दिन में करता है, एक काम एक दिन में करता होगा, यानी कि एक दिन में एक काम, अब प्रताप एक दिन में दो काम करता है। तो अब दोनों साथ में मिलके कर रहा, तो टोटल काम है बीस, ठीक है, और दोनों साथ में मिलके करेगा तो प्रताप राज कर रहा है एक दिन में एक काम और प्रताप एक काम एक दिन में दो काम कर रहा है, तो एक दिन में टोटल कितना काम हो रहा है, तो एक दिन में तीन काम हो रहे हैं। लेकिन कहता है कि इस टोटल काम का तीन बटा पांच भाग दोनों ने मिलकर कितना दिन कर देगा, तो तीन बटा पांच भाग यहां पर आपको गुना करना होगा। तीन से तीन कट जाएगा, पांच से चार बार में, तो चार, इनकी चार डेज लगेंगे, दोनों मिलकर चार दिन में पूरा कर देगा, चार दिन।
समझ में आया कि नहीं आया वो बताना बहुत जरूरी है कि समझ में आया कि नहीं आया। फोर डेज इसका सही उत्तर होगा। बीस काम टोटल है, टोटल काम को दोनों ने मिलकर कर रहा है तो तीन दिन, एक दिन में एक तीन काम हो रहा है, उसी काम का तीन बटा पांच भाग दोनों मिलकर कितना करेगा तो गुना कर दिए, या तो यहाँ पर जितना आता वहां भी गुना कर दिया, डायरेक्ट हो गया, तीन तीन करिएगा पांच चौका बीस हो गया। इतनी सी बात आपको समझ में आ गया होगा, उम्मीद कर रहे हैं, ठीक है। अगला सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए क्या कहता है। देखिए सवाल कहता है कि एक स्कूल, एक स्कूल के दो सौ छियासी विद्यार्थियों की लंबाई का औसत पचास इकाई है। यदि लड़कों, लड़कों की लंबाई का औसत तिरपन इकाई और लड़कियों की लंबाई का औसत इकतीस इकाई है तो लड़कों की कुल लंबाई और लड़कियों और लड़कियों की कुल लंबाई का अनुपात क्या होगा? मतलब कुल लंबाई निकालना है, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल में एलिगेशन लगा दीजिए आप। क्या कह रहा है कि सबसे पहले तिरपन इकाई औसत है, लड़कियों की लंबाई का औसत इकतीस है और ये तिरपन किसका है तो लड़कों की इकाई, यानी कि लड़कों यानी कि बॉय है, बॉय मेरा तिरपन है और लड़की जी मेरा इकतीस है, और टोटल इन दोनों का कितना है अनुपात में कितना दे रखा, मतलब औसत है पचास। तो देखिए इसका डिफरेंस को यहाँ पर चेक कर लेते हैं, तो अनुपात में आ जाएगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा भैया, देखो उन्नीस, उन्नीस आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा तीन। तो देखिए एक व्यक्ति का लंबाई कितना है तिरपन, एक लड़के का लंबाई तिरपन, तो उन्नीस लड़कों का लंबाई कितना हो जाएगा तिरपन हो जाएगा, क्योंकि टोटल लंबाई कुल बोला है ना, तो एक, एक का उन्नीस हो रहा है तो तिरपन का उन्नीस गुना तिरपन करना पड़ेगा। उसी प्रकार से इकतीस कर दीजिए, दोनों का अनुपात निकालना, बस गुना कर दीजिए आप, तीन एक के तीन, तीन त्रिक नौ, उन्नीस तिया संतावन के क्या हो जाएगा, उन्नीस तिया संतावन के स-, उन्नीस तिया संतावन के सात हाथ मेरा पाँच, उन्नीस पचे पंचानवे और एक, एक सौ, तो एक, एक हजार सात अनुपात तिरानवे इसका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरीके के सवाल में हमेशा कोशिश कीजिए कि आप एलिगेशन को ले लेंगे, ठीक है, एलिगेशन से आसान हो जाता है चीजें। उम्मीद करें ये समझ पाए होंगे। इस दोनों का डिफरेंस को देखना होता है कि ये इससे कितना गैप है, इसे कितना, इधर से गैप को यहाँ पर लिखते हैं, इधर से गैप को डायरेक्ट कुल बोला था, इसीलिए हमने किया कि ए, एक व्यक्ति की तिरपन इकाई तो उन्नीस व्यक्तियों में इतना बढ़ेगा ना, ठीक है, उसी प्रकार से। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है मेरा सवाल कहता है कि विजय आर एस चौदह प्रति दर्जन की दर से केले बेचता है, ठीक है, और चालीस प्रतिशत की लाभ अर्जित करता है। बाद में केले का क्रय मूल्य तीस प्रतिशत बढ़ जाता है। यदि विक्रय मूल्य समान रखा जाता है तो उस, आ, उस नया लाभ प्रतिशत क्या होगा, यानी कि लाभ प्रतिशत निकालना है। तो लाभ प्रतिशत निकालना है मतलब परसेंटेज निकालना है, तो परसेंटेज निकालना है तो एग्जैक्ट वैल्यू की आपको जरूरत नहीं है। अब सवाल पे आते हैं। सवाल क्या कहता है कि दर्जन के केले से बेचता है, चालीस प्रतिशत लाभ अर्जित करता है, ठीक है। जब उन्होंने चौदह दर्जन प्रति दर्जन केले बेचता था तो चालीस परसेंट लाभ अर्जित करता है। इनकी कॉस्ट प्राइस अगर सौ रुपया रहा होगा तो इसमें लाभ अर्जित किया, इनकी सेलिंग कितना एक सौ चालीस में बेचा गया, तभी तो चालीस रुपए का लाभ अर्जित किया है। आगे कह रहा कि बाद में केले का क्रय मूल्य तीस परसेंट बढ़ जाता, बाद में केले का क्रय मूल्य यानी कि एक सौ, एक सौ से बढ़ गया तीस बढ़ गया, तो कितना हो गया एक सौ तीस हो गया। अब एक सौ तीस हो गया। अभी पूछ रहा है अगर यदि विक्रय मूल्य को समान, विक्रय मूल्य समान ही, विक्रय मूल्य पे कोई चेंज नहीं किया है, विक्रय मूल्य को समान रखा जाता तो उसका नया लाभ प्रतिशत कितना होगा? 130 में अब खरीदा, मान लेते हैं, और 130 40 में बेचा तो 10 रुपए का क्या हुआ? प्रॉफिट हुआ कितने में? 130 में। अब प्रतिशत में बदलने के लिए 100 परसेंट से गुना, ज़ीरो से ज़ीरो कटेगा। एक सौ बटा तेरह आ गया, इसको भागा करेंगे तो तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे तो यहाँ पर कितना बचेगा? नौ बचे, तेरह सत्ते इक्यानवे इक्यानवे और नौ एक सौ हो जाएगा, होगा कि नहीं? तो भी फिर नौ आ जाएगा, नौ आ जाएगा तो सात वाले ऑप्शन को लेना तो ये ये तो ऐसे भी नहीं होगा। तो तेरह कम तेरह तो लेना ही नहीं है, यानी कि तेरह छक्का अठहत्तर ये वाला ले लेंगे तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तेरह कम तेरह कैसे लेंगे? नब्बे है तो तेरह को कटाने के लिए आसपास तो जाना पड़ेगा ना, तेरह छक्का अठहत्तर, तेरह यानी कि तेरह को छह तक जाना पड़ेगा तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। यूनिट डिजिट से मार दीजिएगा ध्यान में रखते हुए, उतना ज्यादा कुछ करने का जरूरत नहीं। ये हम ले ही नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर वन है, तेरह कम तेरह थोड़ी लेंगे यार, उसके आसपास तो पहुँचना होगा ना, तो अर्थात ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। बाकी आप भगा करके देखिएगा तो वही आएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, सवाल को देखिए, अगला सवाल मेरा क्या कहता है, इस प्रकार के सवाल आपको कराए हैं। देखिए क्या कहता है कि एक व्यक्ति का व्यय और बचत चार अनुपात तीन में है, ठीक है। चार अनुपात व्यय, क्या कहता है, व्यय और बचत, व्यय मतलब एक्सपेंडिचर चार है और बचत यानी कि सेविंग कितना है तीन, तो बचत ये हो गया। आगे अगर कहा जाए कि उसकी बचत उसकी आय के एक बटे पांच के बराबर बढ़ जाती है और आय समान रहती है तो उसके व्यय और बचत का नया अनुपात क्या होगा, व्यय और बचत का नया अनुपात पूछा गया है। तो ये क्या है, ये खर्चा है, ये सेविंग है, तो इनकम आराम से निकाल सकते हैं कि इनकम मेरा सात हो जाएगा, ठीक है। तो आय का कितना है, आय का एक बटे सात बढ़ रहा कि आय उसका एक बटे पांच के बराबर बढ़ता है, यानी कि इनकम अगर सात है तो इसका एक बटे पांच बढ़ेगा। तो देखिए एक बटे पांच अगर बढ़ाने जाएँगे ना तो सात बटे पांच फ्रैक्शन में आएगा। आप बोलेंगे सही है, फ्रैक्शन में आ जाता है, आ रहा कि नहीं आ रहा, फ्रैक्शन में आ जा रहा है। तो तभी हम आपको पहले कहे थे कि इस टाइप में क्या करते हैं कि इसका मल्टीपल आप ले लीजिए, पांच का मल्टीपल ले लेंगे ताकि काट जाएगा तो आसान हो जाएगा बातें। तो इसको क्या करेंगे, सभी को पांच से आप गुना कर दीजिए, सभी को पांच से आप गुना कर दीजिए तो मल्टीपल आ जाएगा, ठीक है। तो ये पांच तिया हो जाएगा पंद्रह और यहाँ पर पा-, पांच सात हो जाएगा पैंतीस। अब सवाल क्या कहता है कि उसकी आय के एक बटे पांच के बराबर बढ़ जाती है, उसकी बचत सेविंग उसकी आय के एक बटे पांच के बराबर बढ़ जाती है। उसका आय कितना है, पैंतीस है, पैंतीस का एक बटे पांच बढ़ जाती है सेविंग, तो ये सात बढ़ गया, सेविंग सात था, पंद्रह था, इसमें सात बढ़ गया तो कितना हो गया, पंद्रह सात कितना हो जाता बाईस, और ये कितना है पैंतीस, ठीक है। तो टोटल अगर इनकम मेरा पैंतीस है, पैंतीस में से सेविंग बाईस रुपया कर लिया तो खर्चा मैंने कितना क्या होगा, इससे इसको घटा दीजिए, यानी कि तीन और यहाँ पर एक, तेरह रुपया का, तेरह रुपया का खर्चा किया, बाईस रुपया का बचाया, तो इनकम दोनों को जोड़ने के बाद पैंतीस ही होता है। इनकम मेरा क्या होता है कि कितना पैसा हमने कमाया और कितना खर्चा किया, दोनों को जोड़ने के बाद हमें इनकम पता चलता है, मेरा सैलरी पता चलता है, ठीक है। अब सवाल क्या पूछा था कि नया, तो नया तो ये है मेरा, नया वाला ये है, क्या है? व्यय और बचत, व्यय और बचत का अनुपात, व्यय मेरा खर्चा कितना है तेरह और सेविंग मेरा बाईस है, इस दोनों का अनुपात तेरह अनुपात बाईस, यहाँ पर ये वाला आपका सही उत्तर हो जाएगा। उम्मीद कर रहे हैं आप चीजें समझ पाए होंगे, ठीक है। इस सवाल को देख लेते हैं। ये सवाल क्या कहता है कि माइनस नौ माइनस छह माइनस तीन श्रृंखला के कितने पद लिए जाने चाहिए ताकि सभी पदों का योग पैंतालीस है। तो इसको आराम से कर सकते हैं अभी इस प्रकार से कि एस एन बराबर फॉर्मूला होता है कि एन बाई टू क्या होता है, N by two two A N minus one into D, ठीक है। अब देखिए एन एस एन का मतलब कुल पदों का योग कितना होगा, पैंतालीस होगा, तो पैंतालीस की जगह पर पैंतालीस बराबर एन बाई टू चाहिए तो रहने देते हैं, ठीक है। टू ए टू एन का ए का मतलब क्या होता है, ए का मतलब होता है पहला पद, पहला पद कितना है नौ, तो नौ दुगने अट्ठारह, डायरेक्ट यहाँ पर अट्ठारह हम लिखते हैं, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पर अट्ठारह लिखेंगे तो माइनस का अट्ठारह, एन माइनस वन तो एन माइनस वन, डी मतलब होता है डिफरेंस, दोनों का डिफरेंस कितना है, ये दोनों का डिफरेंस कितना हो रहा है तो प्लस तीन करके बढ़ रहा है, तो यहाँ पर तीन आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब ये पट्टी उठ के जल जाएगा तो यहाँ पर नाइन्टी हो जाएगा, बराबर एन रहने देते हैं। यहाँ पर देखिए, अब देखिए इस तीन को अंदर गुना करेंगे तो क्या होगा, थ्री एन यहाँ पर होगा और माइनस का थ्री, तो ये अट्ठारह और तीन हो जाएगा इक्कीस, यानी कि थ्री एन माइनस इक्कीस हो जाएगा। इतनी सी बात में आप सहमत है कि नहीं है? अगर मैं इसको तीन को यहाँ से निकाल लेता हूँ, तीन को अगर मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ तो तीन यहाँ से निकलेगा, बराबर की पट्टी आएगा तो भगा में हो जाएगा, भगा में हो जाएगा तो तीन से नब्बे को काट देगा तो तीस आ जाएगा मेरा, और यहाँ पर एन और यहाँ पर क्या हो जाएगा एन माइनस तीन को तो निकाल लिया ना, तो तीन निकल गया है तो तीन से इसको चलेगा तो सात बार में। अब देखिए एन की जगह पर ऐसा क्या वैल्यू रख दे कि सात हो जाएगा, तो मतलब तीस हो जाएगा, तो एन की जगह पर अगर दस रख देते हैं तो ये तीस बन जाएगा, ये दस हो जाएगा, और यहाँ पर दस माइनस सात तो तीन हो जाएगा, तीन गुना दस बराबर कितना हो जाएगा तीस, तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। यानी कि एन के जगह पर हमने कितना रखा, एन के जगह पर दस, यानी कि दसवां पद होगा वो, दस पदों को जोड़ने के बाद आपको पैंतालीस मिलेगा। ये एक फॉर्मूला था जिसको आप इस तरीके से कर सकते हैं। और बाकी इसको अगर मैं दिमाग में थोड़ा सा लॉजिक वाले समझा सोचने की कोशिश करूं तो इस प्रकार से सोचेंगे, देखिए कैसे सोचेंगे इसको। अगर मुझे दिमाग में एक दो सेकंड में सोचना है कि देखिए माइनस तीन पद है, कितने पद लिए जाने चाहिए, यानी कि तीन तीन का तो गैप चल रहा, तो माइनस नौ ले लिए, माइनस छह ले लिए, माइनस का तीन ले लिए, उसके बाद जीरो। अगर मैं चलूं आगे बढ़ूं तो तीन छः और नौ, इसको अगर सबको मैं काट दूंगा यहाँ पर तो ये कट के खत्म हो जाएगा। तो टोटल हमने पद कितने लिए, पद एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पद ले लिए हैं जिस पर सिर्फ जीरो बचा है। अब हमको ऐसे कितने पद लेने होंगे जिसको जोड़ने के बाद पैंतालीस आना चाहिए, तो नौ के बाद बारह आएगा, तो बारह जीरो बारह, नौ के बाद बारह यानी कि आठवां पद ले लिए, नहीं हुआ, बारह के बाद तीन बढ़ा देंगे तो पंद्रह आ जाएगा, तो बारह और पंद्रह कितना हो जाता है, सात और दो सत्ताईस, नहीं हो रहा, पंद्रह और के तीन बढ़ा दीजिए अट्ठारह, आप तीनों को जोड़िए, सत्ताईस और अट्ठारह कितना, आठ सात पंद्रह के पाँच, तीन और एक हो जाएगा चार, पैंतालीस आ गया। पैंतालीस आ गया तो कितने पद लिए, सातवां पद ये था, मतलब सातवां पद तो ये था, आठवां ये था, नौवां ये था, दसवां पद, यानी कि दस पद को लिए, टोटल दस पद लिए तब जाके पैंतालीस हुआ। तो आप ऐसे भी इस चीज को सोच सकते थे, ठीक है।
चलिए, ठीक है, तो उम्मीद कर रहे हैं आज की क्लास आप समझ पाए होंगे। अगले क्लास में हम लोग सिर्फ नंबर दो के सवाल को सॉल्व करेंगे कुछ इसी प्रकार से, और भी बेहतरीन तरीके से मैं आपको समझाने का कोशिश करूंगा। अगर कुछ दिक्कत होता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। शुक्रिया आप सभी का, धन्यवाद।